ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं सिंग राशी वालू अब देवों के देव महादेव भगवान भुलेनात का फैंसला आ गया है क्या क्या लिखा है आपके नसीब में जा दोस्तू अब आपको 11 जुलाई से 17 जुलाई याने कि इन 7 दिनों में मिलने वाली हैं बहुत बड़ी खुसकबरी जा दोस्तू प्यार पैसा सुक जा दोस्त बगवान भुलेनात का फैंसला आपके लिए 11 जुलाई से 17 जुलाई याने कि इन 7 दिनों का समय बहुत यच्छा समय रहने वाला हैं जा दोस्तों इन 7 दिनों में आपको भगवान भुलेनात का सिर्वास से अने को प्रकार की बड़ी बड़ी खुसकबरी मिलने वाली हैं जिससे आपका जीवन बदल जाएगा ज़ा दोस्तों भी बड़ी खुशकवरियां कौन कौन सी हैं इसलिए आप लोग हमारे साथ इस वीडियो में अंतर तक अवश्य बने रहें और अंतर तक इस वीडियो को आप पूरा देखें बिलकुल भी इस वीडियो को आप मिश ना कर क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुती महत पपूरे रहने वाली हैं दोस्तों वीडियो का कि शुरू करें सबसे पहले भगवान भुलेनात के सच्च भक्ते से वीडियो को एक लाइक अभी कर दें कमेंट्स बोक्स में जै भुलेनात तवस्य लिग दें जिससे भगव अब समय पून तहां आपके पक्ष में वर्तमान में की गई महनत का पूरा फल अब आपको मिलेगा साथ ही आप अपने अंदर अदबुद आत्म विश्वास और आत्म बल महसूस करेंगे शांती की चाहा में किसी धर्मिक इस्थल में भी समय जल्द ही व्यतीत होगा मन में चल रही किसी दुविदा का भी शमाधान मिलेगा संतान दुवारा कोई सुब समाचार मिलने से घर में प्रसंता का माहूल रहेगा धन प्राप्ति की दिशा में किये गए आपके सारे प्लान सफलता हंसिल करेंगे अब आप बहतरीन तरीके से अपने कामकाजों को अंजाम देने में भी सफल रहेंगे अपनी चुपी पिरतिभाओं को समझें और उनको सही दिसा में लगाएं भाईयों के साथ किसी महत्मपूर्ण मुद्दे पर शकारात्मक विचार विमर्स भी होगा जल्द ही आपके लिए ए प्रतियासित लाब की इस्तिती बन रही हैं आप अपने आने वाले समय का सद्योप्योग करें लंबे समय से चले आ रहें किसी तनाव और चिंता से अब आपको राहत मिलेगी धर्मिक इस्थान में जाने का भी जल्द ही प्रोग्राम बनेगा दोस्तों आपके लिए यह समय बहुती लाबकारी हैं अपने उद्रसों प आपकी धकान को भी दूर कर देगी अनुबबी लोगों के साथ समय व्यतीत करने से कुछ बहतर आपको सीखने को भी मिलेगा अगर कोई सरकारी काम रुका हुआ है तो उसे पूरा करने के लिए योजनाई भी मनेंगी सबी प्रकार के रिस्तों में सुधार आएगा और चार आथी साथ किसी भी व्यक्ति के साथ बात चीत करते समय आप सावधानी बरते कोई नकार अतमक बात आपसी संबंदों को खराब कर सकती है आलस की वजए से काम को कुछ टानले की भी प्रबर्ती रहेगी विध्यारती वर्ग अपनी पढ़ाई के प्रती ज्यादा एकागर च कित रहें कभी कभी आत्म विश्वास में कमी तथा आलस की वजए से बंते कामों में भी रुकावट आ सकती हैं अपनी नकार अतमक कमियों को दूर करके आप भैतरीन रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों के साथ जादा गोमने फिरने में भी समय व्यर्थ आप ना करे समय का सद्य उप्योग करें दोस्तों साती साथ कोई एप्रिय समाचार मिलने से मन व्यतित रहेगा किसी भी महत्पपूर्ण वस्तू के चोरी होने या फिर गुम हो जाने का भी भै हैं कैई बार किसी मुद्दे पर जादा सोच विचार करने की वजए से कोई महत्पपूर् आधान रहें शेयर शट्टा आदी में किसी प्रिकार का आप निवेश ना करें तथा साती सात किसी अंजान व्यक्ति से वाद विवाद में भी आप ना पड़ें घर में महवानों के आगमन से कुछ महत्पपूर्ण काम भी रुख सकते हैं इसलिए अपने काम काज के प्रत सजग रहें साती सात पुराने जगडे दोबारा उभर सकते हैं पढ़ाई कर रहें बच्चों में आलस रहेगा खास कर पैसों के मामलों में किसी पर भी आप अधिक भरोसा ना करें कोट केस सम्बंदित मामलों में चड़चाएं भी हो सकती हैं जिसमें आपको सफलताएं भ शकारत्मक बना कर रखें आपके लिए हितकारी रहेगा दोस्तों बात करें आपके प्रेम जीवन की तो परिवारिक सदस्यों के साथ मनोरंजन तता सौपिंग में समय व्यतीत करने से आपसी संबंदों में और अधिक मधुरत आएगी कामकाज के साथ साथ परिवार के सभी सदस्यों के ध्यान रखना भी आपका दायत्व है किसी गलत फैमे की वज़े से घर में किसी सदस्यों के साथ मदबेत हो सकते हैं पती पत्नी में आपसे समंजस का भाव विद्धमान रहेगा परिवारिक वेवस्ता को बनाए रखने के लिए अपने करोध पर नियंतर रखना भी आपके लिए अतियावशक है रिस्तेदारों से संबंदित कोई सुब सूचना मिलने से घर में उतसब भारा माहुल रहेगा प्रेम संबंदों में भी और नजिदी की आएंगी पती पतनी से संबंद मधुर रहेंगे प्रेम संबंदों में अपने साथी के प्रती इमांदार रहें वेवारिक संबंद मधुर रहेंगे परंतु मित्रों से अधिक मेल जोल रखना आपसी संबंदों में परेसानिया उत्पन कर सकता है दोस्तों बात कर लेते हैं आपके व्यवसाइक केरियर की तो व्यवसाइक दरश्टी कौन से समय पूरता आपके पक्ष में हैं आप किसी भी तरीके से अपने काम को निकलवाने में शक्षम रहेंगे नोकरी पेसा लोगों को भी अपना काम कुशलता से पूरा करने पर सीनियर आफिसरों से शकार अत्मक परणाम हासिल होंगे शैयोगियों और कर्मचारियों के साथ संबंद मधुर बना कर रखें जिस कार्यों को आप सहज और सरल समझ रहे थे वे बहुती मुस्किल भरा होगा इसलिए अपने कार्य के प्रती पूरी तरह से एकागर्चित रहने की आपको आवशक्ता है नोकरी पेसा व्यक्ति अपनी फाइल वे दस्तावेज बहुती अधिक समाल कर रखें कार्य छेत्र में शांती प्रियत तरीके से काम संपन होते जाएंगे तथा अपनी जिम्मेद प्रती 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 आवशक्ता है जरासी भी नापरवाही नुकसान दैक साबित हो सकती है इस समय कार्य के गुणवत्ता को और अधिक बहतर करना अति आवशक है प्रोपर्टी संबंदित कारों में सफलता मिलेगी तथा वैपार को आगे बढ़ाने के लिए भी कुछ महत्पपून योजनाय बनेगी और सफल भी होंगी नौकरी में अपने लक्षय को राप्त कर ल सबी कार्य भी आपके निवटेंगे कोई नया काम शुरू करने से पहले अपने घर के अनुबवी व्यक्तियों की सला अवश्य लें आपके लिए लाबकारी रहेगा दोस्तों बात करें आपके स्वास्त की तो स्वास्त के दरश्टी कौन से कफ और खासी की वज़े से गले कान वे कमजोरी महसूस होगी शमय समय पर आराम भी लेना आपके लिए आवश्यक है साती सात अपने खानपान बर भी आप विसेश रूप से ध्यान दें तला हुआ भूजन आप ना करें परेज करें सुपाच्य भूजन करें जो आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छ रहेगा साती सात अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें